नगरीय निकाय चुनाव को लेकर पीसीसी चीफ Kamalnath अलग अलग जिलों में जाकर रोड शो और जनसभा को संबोधित कर रहे हैं, जिसके चलते आज वो सागर पहुंचे और भाजपा पर यहां जमकर निशाना भी साधा गया। उन्होंने सीएम शिवराज को विजन वाला नहीं बल्कि टेलीविजन वाला नेता करार दे दिया। इसके साथ ही Kamalnath ने कई मुद्दों पर अपने बेबाक शब्द बाण भी चलाए। देखिए खास रिपोर्ट। आपका Kamalnath आपके साथ अभियान, सागर में भाजपा पर साधा जमकर निशाना। सीएम शिवराज को जमकर लिया आड़े हाथों। सीएम ने सागर को इंदौर बनाने का किया था दावा। रविवार को सागर प्रवास के दौरान पत्रकारों से चर्चा करते हुए Kamalnath ने कहा कि सागर आकर मुझे बहुत अच्छा लगता है। यह प्रेम की नगरी है, मूल्यों एवं संस्कृति की नगरी है। लेकिन एक बात का दुख भी होता है कि यहाँ स्मार्ट सिटी के नाम पर सिर्फ भ्रष्टाचार हो रहा है। स्मार्ट सिटी वह कहलाती है जिससे महानगर की पहचान होती है। पूरे प्रदेश में स्मार्ट सिटी के नाम पर भ्रष्टाचार हो रहा है। ठेकेदार, नेता और अधिकारी मिले हैं और जनता परेशान है। सीएम शिवराज सिंह को आड़े हाथों लेते हुए उन्होंने कहा कि सीएम ने कहा था कि सागर को इंदौर की तरह बना दूंगा, लेकिन वह सागर को छिंदवाड़ा जैसा भी नहीं बना पाए। विधायक रहे, मुख्यमंत्री रहे, लेकिन क्षेत्र का समुचित विकास नहीं करा सके।
स्मार्ट सिटी हमारे प्रदेश की पहचान महानगरों से होती है, तो क्या मध्य प्रदेश की पहचान सागर नगर निगम से हो सकती है? स्मार्ट सिटी, आपको याद है शिवराज सिंह जी ने कहा था कि मैं सागर को इंदौर बना दूंगा। इंदौर तो छोड़िए, ये तो छिंदवाड़ा नहीं बना पाए। आज सत्ताईस सत्रह साल मुख्यमंत्री शिवराज।
वहीं कांग्रेस में फूट को लेकर उन्होंने कहा कि पूर्व सांसद डालचंद्र जैन भी कांग्रेसी थे और निधि सुनील जैन सागर के सबसे सक्षम प्रत्याशी है और सागर की मांग की वजह से उन्हें टिकट दिया गया है। वो राजनीतिक नहीं, समाजसेवी हैं और उनके साथ जनसमर्थन भी है।
डालचंद जैन थे, फूट किसने शुरू करी? डालचंद जैन थे, उनका परिवार था। हाँ, किसने फूट शुरू करी और हम क्यों फूट लगाएं? हमें तो जो निधि सबसे उचित और सबसे सागर के भविष्य के लिए जो सक्षम उम्मीदवार रही, ये कौन किसका है किसका है, ये सब बातों में हम नहीं गए। कोई फूट का चक्कर नहीं है। मेरे लिए तो पूरा विश्वास है निधि और सुनील पर कि ये केवल राजनीतिक नहीं है, ये समाज सेवक भी है।
और ये इन्होंने पूरा अपना जीवन समर्पित किया कांग्रेस को। आज सागर के लोगों की मांग थी कि निधि को लड़ाया जाए और ये मांग हमने स्वीकार करी, इस विश्वास से करी क्योंकि मुझे पूरा इसमें विश्वास था कि निधि और सुनील मिलकर इनकी जोड़ी और सोलह साल सोलह महीने बाद हम सबकी जोड़ी मिलकर सागर का एक नया चित्र देंगे।
Kamalnath की इस कवायद का कितना रंग चढ़ा यह तो परिणाम आने के बाद ही पता चल सकेगा, लेकिन उनके आरोपों के बाद अब भाजपा की प्रतिक्रिया का भी इंतजार है। Bureau report, M P news, Sagar.